तो देखो अब टॉपिक आता है पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड्स। जैसे कि कोवलेंट बॉन्ड में अगर ए एंड बी के बीच में एक कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है, जो कि हमें पता है by the sharing of electrons बनता है, तो यहाँ पर ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स क्या है, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, वो ए के साथ भी है बी के साथ भी है, और ये बॉन्ड बन रहा है कोवलेंट बॉन्ड, ठीक है। अब ये जो कोवलेंट बॉन्ड होता है ये हंड्रेड परसेंट कोवलेंट नहीं होता, ये ध्यान रखना। और अगर ये एक्स वाई बॉन्ड जो कि हम आयनिक मान लेते हैं, अगर ये आयनिक बॉन्ड है ये भी हंड्रेड परसेंट आयनिक नहीं होता। कोवलेंट बॉन्ड में सम आयनिक करेक्टर रहता है और आयनिक बॉन्ड में भी सम कोवलेंट करेक्टर रहता है। हंड्रेड परसेंट कोवलेंट या फिर हंड्रेड परसेंट आयनिक बॉन्ड नहीं होते, ठीक है, ये ध्यान रखना आपने, हंड्रेड परसेंट कोवलेंट या फिर हंड्रेड परसेंट आयनिक बॉन्ड नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पर बात करेंगे पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड्स की। इसमें हम कोवलेंट बॉन्ड के दो, जो कोवलेंट बॉन्ड होगा उसको हम दो टाइप्स में डिवाइड करेंगे। यहाँ पर पहला आएगा Non polar covalent bond, दूसरा आएगा polar covalent bond. देखो अब क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पर कोवलेंट बॉन्ड की बात करी थी, तो अगर आप सेम एटम्स लेते हो, जैसे हम यहाँ पर हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन ले लेते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, यहाँ पर हुआ ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि ये शेयरिंग से क्या है, शेयरिंग हो रही है, कोवलेंट बॉन्ड है एच एंड एच में, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर होता है ये एग्जैक्टली बीच में ही रहेगा, ठीक है। ये शेयर है, ध्यान से सुनना, ये दोनों के साथ है, ये इसके साथ भी है, इसके साथ भी है, तो ये क्या है, ये शेयरिंग में है ये इलेक्ट्रॉन पेयर, लेकिन ये कहाँ पर होगा, ये सेंटर में होगा, ये इधर उधर नहीं होगा, ये इन बिटवीन होगा, बिल्कुल सेंटर में होगा। ना ही ये पेयर ज़्यादा इसकी, इसका जो झुकाव है ना ही इस हाइड्रोजन की तरफ होगा, ना ही इस हाइड्रोजन की तरफ होगा, बल्कि वो बिल्कुल एग्जैक्टली इन द मिडल होगा between the two hydrogen atoms, ठीक है। तो ये कौन से मॉलिक्यूल्स होते हैं, ये होते हैं होमोन्यूक्लियर, होमोन्यूक्लियर मॉलिक्यूल्स, जिनमें सेम एटम्स होते हैं, सेम न्यूक्लियस होता है, मतलब सेम ही एलिमेंट के एटम्स होते हैं, सेम सेम एटम्स होते हैं, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर इन मॉलिक्यूल्स को क्या कहते हैं, जिनमें सेम सेम एटम्स होते हैं या फिर जो होमोन्यूक्लियर हो, उन्हें हम कहते हैं non polar, non polar covalent bond. तो इनके बीच में जो ये बॉन्ड बना, this is the non polar covalent bond. And इसका रीज़न क्या है, तो रीज़न देख लो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का होता है। एक्चुअली क्या होता है, मान लो कि यहाँ पर हम बात करते हैं अगर क्लोरीन की, ठीक है, C L two as a हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्लोरीन एटम है और यहाँ पर दूसरा क्लोरीन एटम है, और जो इनके बीच का, जो इनके बीच में शेयरिंग में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो है यहाँ पर। आप कह सकते हो इनको, ये बिल्कुल कहाँ पर है, ये बिल्कुल मिडल में है या फिर सेंटर में है, नॉट not attracted towards any of the atom, क्योंकि यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात आ जाती है। अब देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या कंसेप्ट है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वो टेंडेंसी है जिसकी वजह से जो एटम होता है वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ से अपनी तरफ खींचता है, तो वो कंसेप्ट होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब देख लो दोनों सेम एटम्स है, तो जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है यहाँ पर, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है दोनों एटम्स की, वो क्या है, सेम। अब देखो जितना क्लोरीन पुल करेगा अपनी तरफ इस पेयर को, उतना ही पुल दूसरा क्लोरीन करेगा, क्योंकि सेम एटम्स है और सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। वो फोर्स जिससे इलेक्ट्रॉन क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है, उसी फोर्स से दूसरा क्लोरीन भी इसको अपनी तरफ खींच रहा है। अगर दोनों साइड से जोर लगेगा तो क्या होगा, इवेंचुअली जो आपका ये इलेक्ट्रॉन है, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, वो कहाँ पर रहेंगे, मिडल में रहेंगे, ना ही वो इनकी तरफ जाएँगे, ठीक है, इनकी तरफ जाएँगे, ना ही वो इनकी तरफ डेविएटेड होंगे, वो बीच में रहेंगे, ठीक है। तो ऐसे बॉन्ड्स को बोलते हैं नॉन पोलर बॉन्ड्स। अब क्या हुआ, बीच में है तो दोनों पे कोई भी पोल्स नहीं आए, और पोल्स क्या होता है, हमेशा याद रखना, पोल्स होते हैं पॉजिटिव पोल या नेगेटिव पोल। जब भी पॉजिटिव एंड नेगेटिव आपके पास, पॉजिटिव एंड नेगेटिव आपके पास क्या आए, चार्ज इंड्यूस हो प्लस या नेगेटिव, उनको क्या बोलते हैं, उनको कहते हैं हम पोल्स की पोलैरिटी आ रही है उसमें, पोलैरिटी मीन्स कि चार्ज सेपरेशन आ रहा है। तो यहाँ पर कोई भी पोल्स नहीं दिखते, नहीं मिलते। वैसे ही अब एक चीज़ यहाँ पे भी देखो, जैसे ये क्लोरीन मैंने बनाया है, ये जो ग्रीन कलर का है यहाँ पर आपको दिख रहा है, this is the electron, electron cloud, ठीक है। तो ये आपको इलेक्ट्रॉन क्लाउड दिखाया गया है। तो ये क्लाउड दोनों एटम्स पे क्या है, सिमेट्रिकल है। तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है आपको, ये सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है इलेक्ट्रॉन्स अराउंड टू एटम्स, दोनों एटम्स पे सेम सिमेट्री है, सेम डिस्ट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रॉन क्लाउड की। ऐसा नहीं है कि एक के पास ज़्यादा है और दूसरे के पास कम है, सेम डिस्ट्रीब्यूशन है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्लाउड में सिमेट्री आती है डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है। तो ये बिल्कुल मिडल पे है, ना ही ये इसकी तरफ ज़्यादा झुकाव रखता है, ना ही इसकी तरफ रखता है। तो हम क्या कह सकते हैं कि ये है नॉन पोलर कोवलेंट बॉन्ड, ठीक है। तो क्या होता है इसमें, तो देखो यहाँ पर मैं दो तीन आपको पॉइंट्स लिखा लेती हूँ। क्या होता है इसमें, होती है no charge separation, no charge separation, ठीक है। क्योंकि कोई भी चार्ज सेपरेशन क्यों नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन बिल्कुल मिडल में है। अगर ये मान लो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसी की ज़्यादा होती, जो कि हम आगे केस में करेंगे, तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पर किसकी तरफ झुकते, वो झुकते उस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ, तो उस पे आ जाता नेगेटिव चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्सिबल होते हैं नेगेटिव चार्ज के लिए। सिंस ये बीच में है तो इसने ज़ीरो ज़ीरो का स्कोर रखा है, किसी को भी इलेक्ट्रॉन ज़्यादा नहीं दे रहा, तो यहाँ पर आ जाती है नो चार्ज सेपरेशन, जिसकी वजह से poles, no poles नो पोल्स डेवलप्ड, कोई भी पोल्स इसमें आपको डेवलप होते हुए दिखाई नहीं देते हैं। और एग्जाम्पल में हम कर सकते हैं जैसे होमोन्यूक्लियर मॉलिक्यूल्स होते हैं, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, क्लोरीन हो गया, फ्लोरीन हो गया, इस तरह से जो डायटोमिक है होमो वाले, सेम एटम वाले, वो इसमें आते हैं। किसके केस में? Non polar covalent bonds, ठीक है। तो ये कौन से बॉन्ड है इनके बीच में? एच और एच के बीच में भी क्या है? Non polar covalent bond है। वैसी ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होता है, ये दोनों ही बॉन्ड्स क्या है? Non polar है। Non polar से ही समझ जाओ, जिनके ऊपर पोलैरिटी नहीं है, चार्ज का सेपरेशन नहीं आ रहा है, जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो एग्जैक्टली मिडल में है, वो कहीं पर भी डेविएट नहीं हुए हैं, किसी भी एक पर्टिकुलर एटम की साइड नहीं है, वो बिल्कुल न्यूट्रल है, वो बिल्कुल बीच में है, ठीक है, इन the middle है और इनका डिस्टेंस भी दोनों से सेम है। अगर शेयरिंग एक अलग बात होती है, अट्रैक्शन अलग है। जो ये शेयर्ड पेयर है वो इक्वली अट्रैक्टेड है by both of the atoms. अब इसका डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, अब आपको इजी हो जाएगा अपने भी वर्ड्स में लिखना ये definition. Non polar covalent bonds कौन से होते हैं, क्या होता है? When covalent bond is formed between two similar atoms by sharing of electrons, the shared electrons are equally attracted by two atoms because of same electronegativity, due to which poles are developed and due to which no poles are developed. यहाँ पर नो लिखना, यहाँ पर नो लिखना भूल गई होगी। Due to which no poles are developed and bond is called non polar covalent bond. देखो कोई भी पोल जनरेट नहीं होगा, कोई पॉजिटिव नेगेटिव पोल नहीं जनरेट होगा, जिसकी वजह से ये कहलाएगी Non polar covalent bond, ठीक है। तो ये था concept non polar covalent bond का। और इसमें क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट बात होती है कि इसमें इलेक्ट्रॉन क्लाउड की क्या होती है, सिमेट्रिकल, सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होती है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन होती है। इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो है वो इक्वली या फिर सिमेट्रिकली डिस्ट्रीब्यूट होता है दोनों एटम्स के अराउंड, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ना ही एक की फेवर में है ना ही दूसरे के फेवर में है, वो इक्वल लाइन पे है, मिडल लाइन पे है, ठीक है। क्योंकि जो, जो फोर्स ये लगा रहा है इसको अपनी तरफ करने के लिए, उतना ही एफर्ट दूसरा भी लगा रहा है इस पेयर को अपनी तरफ करने के लिए। तो बिल्कुल क्या होती है, न्यूट्रल सी सिचुएशन होती है, कोई भी पोल्स यहाँ पर डेवलप नहीं हो पाते, इसीलिए इन बॉन्ड्स को कहते हैं Non polar covalent bonds, ठीक है। अब आती है बात दूसरे की, ये बिल्कुल ऑपोजिट है इससे। Polar covalent bond, नेम से ही आप समझ गए होंगे polar covalent bond में क्या होता है। देखो अब इसका हमने बिल्कुल ऑपोजिट करना है। जैसे हम फ्लोरीन का, इसमें हम एग्जाम्पल लेते हैं जैसे एच एफ का, हाइड्रोजन फ्लोराइड का। सबसे पहली बात यहाँ पर हम यूज़ करेंगे हेट्रोन्यूक्लियर मॉलिक्यूल। तो यहाँ पर हेट्रोन्यूक्लियर न्यूक्लियर मॉलिक्यूल्स भी आ सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर होमो, यहाँ पर होमोन्यूक्लियर आए थे, वैसे ही यहाँ पर हेट्रोन्यूक्लियर होगा क्योंकि होमोन्यूक्लियर में तो Non polar bonds ही बनेंगे। अब है polar covalent bond. हेट्रोन्यूक्लियर में हम जैसे कि ले लेते हैं एच एफ का केस या एच सी एल का केस, मान लो कि एच एफ का केस ले लेते हैं, ठीक है। फ्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पर? फ्लोरीन के पास है one two three four five and six और सेवेंथ यहाँ पर है इलेक्ट्रॉन। अब हाइड्रोजन का भी एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शेयरिंग में चले जाएगा, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन इससे बना देते हैं। तो ये जो दोनों शेयर्ड पेयर है, देखो जो ये शेयर्ड पेयर है वो किसकी तरफ होगा? ये होगा टुवर्ड्स, ये होगा टुवर्ड्स, टुवर्ड्स फ्लोरीन। अब देखो इसका रीज़न क्या है, क्यों ये इसकी तरफ हो रहा है, अभी आप समझ चुके होंगे ये क्यों बनाया है। क्योंकि जैसे हम एच एफ की बात करते हैं, एच एफ में one two three four five six and यहाँ पर आ गया सेवेंथ और एट्थ दिया हाइड्रोजन ने, तो ये पेयर होगा इसकी तरफ because electronegativity. अगर आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से देखो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की बहुत ज़्यादा है हाइड्रोजन से। इनफैक्ट फ्लोरीन क्या है, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, ठीक है। तो ये कहाँ है, जो ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है वो कहाँ है, more attracted towards, attracted towards, towards fluorine, जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसकी ज़्यादा है, ठीक है। फ्लोरीन की तरफ ये क्यों होगी, ये बात आपको समझ आ गई, क्योंकि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है हाइड्रोजन से, वो बहुत ही स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा इस शेयर्ड इलेक्ट्रॉन के पेयर को अपनी तरफ, ठीक है। तो ये ज़्यादा इस तरफ हो गए, उसी वजह से क्योंकि इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज़्यादा फ्लोरीन की तरफ है, इसका झुकाव ज़्यादा फ्लोरीन की तरफ है, उस वजह से क्या हो जाएगा, यहाँ पर जनरेट हो जाएंगे पोल्स। सो इसमें होता है जनरेशन ऑफ पोल्स। और कैसे पोल्स जनरेट हो गए, जैसे हाइड्रोजन एंड फ्लोरीन है तो इस पे क्या आ जाएगा, फ्लोरीन पे आ जाएगा delta negative, because more electronegative है, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो इलेक्ट्रॉन जहाँ पर होते हैं वहाँ पर नेगेटिविटी आती है, that means negative charge आते हैं, और जो हाइड्रोजन है उस पर आ गया डेल्टा पॉजिटिव। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर हो गया generation of, generation of poles, जाता है पॉजिटिव पोल, तो इस तरह से यहाँ पर जनरेशन ऑफ पोल्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की अगर हम बात करें हाइड्रोजन एंड फ्लोरीन में, हाइड्रोजन हमने यहाँ पर बना लिया, फ्लोरीन हमने यहाँ पर बना दिया। अगर हम इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन देखें इसके चारों तरफ, तो आप देखोगे ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो किसकी तरफ है, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपको फ्लोरीन की तरफ दिखाई देगी, ठीक है। सारी की सारी फ्लोरीन की तरफ होगी, बस थोड़ी सी कहाँ होगी, हाइड्रोजन की तरफ होगी। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है यहाँ पर है मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ठीक है, मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो इससे हमें क्या चीज़ें पता चली, पहली बात कि generation of, generation of poles, ठीक है, पोल्स जनरेट होते हैं इनमें। दूसरी बात कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अराउंड जो एटम्स है वो क्या होगी, वो अनसिमेट्रिकल होगी, अनसिमेट्रिकल, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि डिस्टॉर्टेड होगी, एक सिमेट्री में नहीं है, वैसे ही डिस्ट्रीब्यूशन इसका डिस्टर्ब हो जाएगा। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी जो है वो अनसिमेट्रिकल है। और देखो यहाँ पर क्या हो जाता है, इसमें कोवलेंट बॉन्ड में पार्शियल आयनिक करेक्टर हो आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर होते हैं covalent bond, covalent bond with partial, with partial, partial ionic character, ionic character, जिन्हें हम क्या करते हैं, जिन्हें नीचे में आ, कुछ एक रूल्स बताऊंगी, उससे हम देखते हैं कि किसमें आयनिक करेक्टर ज़्यादा है, किसमें कम है। तो देखो बॉन्ड तो कोवलेंट ही है, बॉन्ड कोवलेंट है, लेकिन आयनिक करेक्टर का भी कुछ एक परसेंटेज रहता है, वो डिपेंड करता है electronegativity difference of these two atoms, ठीक है। दोनों एटम की जितनी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस अगर ज़्यादा होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा है, तो वो किसकी तरफ जाता रहेगा, वो आयनिक करेक्टर की तरफ जाएगा। या फिर आप ये कह सकते हो उसमें आयनिक करेक्टर भी क्या होगा, आयनिक करेक्टर भी उसमें ज़्यादा पाया जाएगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड भी इसमें डिस्टॉर्ट हो गया, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा था। अब एग्जाम्पल कर लेते हैं इसका, एक और, एक और एग्जाम्पल में आएगा इसका ब्रोमीन क्लोराइड। अब देखो यहाँ पर तो सिंपल था कि फ्लोरीन का पता है हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, एंड सेकंड नंबर पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी आती है, क्लोरीन की। सो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा है, क्लोरीन की ज़्यादा है ब्रोमीन से, ठीक है। तो सारे जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो किसकी तरफ ज़्यादा शिफ्टेड रहेगा, तो वो रहेगा टुवर्ड्स क्लोरीन। तो क्लोरीन के टुवर्ड्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पेयर जो है वो शिफ्ट रहेगा towards, towards more electronegative, more electronegative atom that means chlorine. Chlorine की तरफ, क्लोरीन की तरफ इसकी जो, इसका जो झुकाव है वो ज़्यादा रहेगा, क्योंकि क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन दिखाएगी इन इलेक्ट्रॉन्स की तरफ, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स बहुत स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होंगे क्लोरीन की तरफ क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। और अगर हम इसके बॉन्ड की बात करें तो ब्रोमीन एंड क्लोराइड अगर हम बॉन्ड बनाते हैं तो उस पर आप कैसे लिख सकते हो, क्लोरीन पे आ जाएगा कौन सा पोल, नेगेटिव पोल, और ब्रोमीन पे आ जाएगा पॉजिटिव पोल। तो यहाँ पर पोल्स इस तरह से जनरेट हो गए, ठीक है। वैसे ही मैं एक और एग्जांपल आपको बताती हूँ। एक और एग्जांपल में हम लिखते हैं, इंपॉर्टेंट है ये lithium chloride, lithium, uh, sorry fluoride. तो यहाँ पर देखो, हमें पता है कि लिथियम फ्लोराइड में फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन की is much higher than lithium, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिव बहुत ज़्यादा है फ्लोरीन लिथियम से, ये बात तो प-, अ, पता है हमें, ठीक है। इसकी इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है कि जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है वो किसकी तरफ होते हैं, वो फ्लोरीन की तरफ होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये लिख सकते हैं कि जो ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, इस केस में शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कम्प्लीटली, कम्प्लीटली टुवर्ड्स किसके होते हैं, टुवर्ड्स फ्लोरीन होते हैं, और ये इसी वजह से आयनिक करेक्टर का होता है, आयनिक। तो ये जो बॉन्ड होता है ये होता है आयनिक बॉन्ड, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं, तो ये हो जाता है extreme case of, this is the extreme case of, this is the extreme case of polar, polar covalent bond, covalent bond. अब मैं इसको एक्सट्रीम केस यहाँ पर क्यों बोल रही हूँ, एक्सट्रीम केस मतलब जब हमारी पोलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो कोवलेंट बॉन्ड ना होके उसका नेचर ही चेंज हो जाता है, वो आयनिक बॉन्ड कहलाता है। जैसे यहाँ पर फ्लोरीन एंड लिथियम में क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, फ्लोरीन बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव है, लिथियम बहुत कम है। तो उस केस में वन साइडेड ही काइंड ऑफ ऐसे समझो कि मैच वन साइडेड ही हो जाता है कि फ्लोरीन को ही सारे इलेक्ट्रॉन्स मिल जाते हैं, फ्लोरीन ही कब्जा कर लेता है, अ, दोनों शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर। इसकी वजह से वो करेक्टर बन जाता है आयनिक बॉन्ड का, क्योंकि आयनिक बॉन्ड में क्या होता है, कंप्लीट ट्रांसफ़र ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक स्पीशीज देती है इलेक्ट्रॉन और दूसरी उसे एक्सेप्ट करती है। तो lithium fluoride is ionic in character and this is the extreme case of pure, uh, sorry polar covalent bond. तो एक्सट्रीम केस जब हो जाते हैं polar covalent bond के, वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, वही होते हैं आयनिक बॉन्ड्स, जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव, अ, नेगेटिविटी डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो वो ही हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि partial ionic character of covalent bond. देखो जो कोवलेंट बॉन्ड होता है, हमने पीछे भी कहा था कि जो कोवलेंट बॉन्ड होता है उसमें सम पार्शियल, ठीक है, पार्शियल आयनिक करेक्टर होता है, आयनिक करेक्टर होता है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि जो हमारे होमो वाले बॉन्ड्स भी होते हैं, इवन अगर आप हाइड्रोजन की बात करो, हाइड्रोजन की बात करो, आप कहोगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी भी सेम है, इसकी भी सेम है, तो ये हंड्रेड परसेंट कोवलेंट है। आप ये कहोगे ये हंड्रेड परसेंट कोवलेंट है, इसमें क्या है, इसमें कोई भी पोलैरिटी नहीं आएगी, बट ऐसा नहीं होता। हंड्रेड परसेंट कोवलेंट या फिर हंड्रेड परसेंट आयनिक ये सब नहीं होते। हंड्रेड परसेंट कोई भी आयनिक नहीं हो सकता, कोई भी बॉन्ड आयनिक नहीं हो सकता और हंड्रेड परसेंट कोई भी बॉन्ड कोवलेंट नहीं हो सकता, ये ध्यान रखना। अब आप कहोगे कि मैम बड़ी कंफ्यूजन है, यहाँ पर तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन ही है और शेयर्ड पेयर भी बीच में ही है, फिर भी ये हंड्रेड परसेंट कोवलेंट क्यों नहीं हम इसे कहते? क्योंकि वहाँ पर क्या आता है, दूसरा कंसेप्ट आता है जो कि इंस्टेंटेनियस क्या होता है, डायपोल जनरेट हो जाता है। कुछ एक टाइम के लिए डायपोल जनरेट हो जाता है इन मॉलिक्यूल्स के लिए भी, तो वो कुछ एक टाइम के लिए non polar, sorry polar act करते हैं, वो हायर क्लासेस का फंडा है, ठीक है। तो इनमें भी क्या होता है, for a time, for a time क्या हो जाता है, इनमें भी डायपोल जनरेट हो जाता है, तो some amount of ionic character रहता ही रहता है। तो आप हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकते। हाँ, आप ये कह सकते हो ये क्या है, ये Non polar है, पोलैरिटीज इनमें डेवलप नहीं होती, लेकिन इनमें जो इंस्टेंटेनियस जो इनमें डायपोल जनरेट होता है वो रहता है। तो hundred percent covalent and hundred percent ionic चीज़ें ये नहीं होती है। तो कोवलेंट बॉन्ड है तो कुछ एक कुछ, कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ आयनिक करेक्टर रहता है, चाहे वो बहुत ज़्यादा हो चाहे वो बिल्कुल थोड़ा हो, बट रहता तो है। अब देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, ठीक है, difference in electronegativity is directly proportional to ionic character, ठीक है। ये किसकी बात हो रही है, कोवलेंट बॉन्ड्स की। कोवलेंट बॉन्ड में आयनिक करेक्टर किस तरह से हम डिटरमाइन करते हैं, जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होगा एटम्स का, उतना ही उसमें आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा, ठीक है। जैसे कि हमने इसमें किया था, लिथियम फ्लोराइड में करा था, लिथियम एंड फ्लोरीन में आयनिक करेक्टर बहुत ज़्यादा, इनका आयनिक सॉरी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का बहुत ज़्यादा डिफरेंस है लिथियम एंड फ्लोरीन में। इसी वजह से इनका आयनिक करेक्टर इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये बॉन्ड ही आयनिक बन जाता है, ठीक है। तो ये रिलेशन है, electronegativity difference is directly proportional to ionic character. अब ये बात आती है कैसे पता चलेगा कि कितना आयनिक है, कितना परसेंटेज उसमें आयनिक करेक्टर है एक कोवलेंट बॉन्ड में। तो इनमें in covalent bond, इन कोवलेंट बॉन्ड हम देख रहे हैं कि कितना परसेंटेज आयनिक करेक्टर है या फिर नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए कई इक्वेशंस होती है, जैसे पॉलिंग्स इक्वेशन भी है जिसमें इलेक्ट्रो एक फॉर्मूला आता है उसमें। खैर आपकी एनसीईआरटी में वो नहीं दिया था तो मैंने यहाँ पर भी इंक्लूड नहीं करा। वैसे हम एनसीईआरटी को भी कवर करते हुए जा रहे हैं तो आपको ईजी हो जाएगा। तो देखो ये एडिशनल चीज़ें हैं, एनसीईआरटी में नहीं दी है। देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस या फिर आपको, आप उसको डेल्टा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी लिख सकते हो। डेल्टा का मतलब होता है चेंज, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेंज या फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। अगर 1.9 ये वैल्यूज़ होती है, 1.9 से अगर ये ज़्यादा है, ठीक है, और दूसरी कर लेते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस अगर 1.9 है, तीसरा पॉइंट आ जाता है अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस लेस देन 1.9 है, तो देखो क्या होता है इन केसेस में। इन केसेस में हम क्या करते हैं, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस 1.9 से, देखो, पहले करते हैं 1.9, अगर बिल्कुल 1.9 है एग्जैक्टली तो उस बॉन्ड में क्या होगा, वो 50% आयनिक होगा, ठीक है, एंड 50% ही वो क्या होगा, कोवलेंट होगा। अब ये जो डाटा से कि 1.9 ही क्यों करा, ये एक्सपेरिमेंटली कई तरह से इक्वेशन से कैलकुलेशंस करके ये एक वैल्यू आई है। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंसेस दोनों का, जैसे ए बी बॉन्ड आप कर रहे हो, अगर इनका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस 1.9 आ रहा है exactly, then 50% of the bond is ionic and 50% is covalent, ठीक है, उसमें 50-50% का रहता है। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा है 1.9 से, तो वो क्या होता है, वो होता है आयनिक करेक्टर, उसमें ionic character, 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 ionic character ज़्यादा होता है 50% से, मतलब आयनिक करेक्टर 50% से भी ज़्यादा होता है इस केस में। और अगर वैसे ही ये, इससे भी आप देख सकते हो कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा उतना आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा। तो 1.9 से ये वैल्यू ज़्यादा आ रही है तो आयनिक करेक्टर भी ज़्यादा है, बल्कि वो 50% से ज़्यादा है। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस लेस है 1.9 से, then जो प्रीडोमिनेंटली ये होते हैं, प्रीडोमिनेंटली, प्रीडोमिनेंटली या मेजरली कोवेलेंट, तो वो मेजरली क्या होते हैं, कोवेलेंट होते हैं। कोवेलेंट करेक्टर डोमिनेट करता है अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस 1.9 से कम है, अगर ज़्यादा है तो आयनिक करेक्टर डोमिनेट करता है। इसी तरह से आप इसे कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी बात हमने किस पर करी, पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड में। और देखो यहाँ पर मैंने आपको बोला है कि कोवलेंट बॉन्ड में पार्शियल आयनिक करेक्टर आता है, उसी तरह से आयनिक बॉन्ड भी 100% आयनिक नहीं होता, उसमें भी सम कोवलेंट करेक्टर होता है। अब covalent character in ionic bond को किस तरह से आप समझते हो, किस तरह से उसे उसके लिए आप रूल्स निकालते हो, वो वो जो रूल्स है वो किसके अंडर आते हैं, वो आते हैं फजन्स रूल के अंडर, जो कि आने वाले लेक्चर्स में हम करेंगे। तो फजन रूल क्या बताता है कि कितना कोवलेंट करेक्टर आएगा, कितना कोवलेंट करेक्टर है किसी पर्टिकुलर आयनिक बॉन्ड में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। तो अभी तक हमने ये चीज़ क्लियर कर दी कि पोलैरिटी ऑफ बॉन्ड्स क्या होता है, कैसे कैसे बॉन्ड्स होते हैं और partial ionic character covalent bond में कैसे आता है। उसके लिए कुछ एक मैंने यहाँ पर वैल्यूज़ भी बताई है, उनके रिलेशंस भी बताए हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर को यहीं एंड करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, डायपोल मोमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care.